अभी तक तो हमारे भाई उनको रोड पे लाए, अभी वो रोने लगे हैं और वो मगरमच्छ वाला आंसू है। सचमुच में कहा मोदी जी रोएंगे? स्वर्गीय पासवान जी का पार्टी किसने तोड़ा? उनके मूर्ति को किसने तोड़ा? उनके घर से, बंगला से उनके परिवार को किसने बाहर किया? और आज आप आंसू बहा रहे हैं। 2020 में कहां थे जब आप हनुमान बना के उनको बर्बाद करने के लिए रोड पे उतार दिए थे?
नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand और मैं आपके साथ वंदना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो आंसू बहा रहे हैं, आज जो वो रामविलास पासवान को याद करके भावुक हो रहे हैं, ये सब कुछ ड्रामा है। रामविलास पासवान को याद करके मंच पर जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भावुक हुए, इसको लेकर अब mukesh sahni ने तंज कसा है। mukesh sahni कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जब हाजीपुर जाके बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, चिराग पासवान की तारीफ कर रहे थे, रामविलास पासवान को याद कर रहे थे, ये सब कुछ एक ड्रामा है, वो मगरमच्छ के आंसू हैं। ये सारी बातें mukesh sahni ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर कही है। पहले सुनिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर mukesh sahni क्या कुछ कहते सुनाई दिए हैं।
अभी तक तो हमारे भाई उनको रोड पे लाए, अभी वो रोने लगे हैं और वो मगरमच्छ वाला आंसू है। सचमुच में कहा मोदी जी रोएंगे? वो शाहरुख खान, सलमान खान से भी बड़ा एक्टर बन गए हैं मोदी जी। वो एक्टिंग कर रहे थे, स्वर्गीय पासवान जी को याद कर रहे थे। आप बताइए, स्वर्गीय पासवान जी का पार्टी किसने तोड़ा? उनके मूर्ति को किसने तोड़ा? उनके घर से, बंगला से उनके परिवार को किसने बाहर किया? उनके पार्टी को किसने तोड़ा? उनके परिवार को किसने तोड़ा? मोदी जी सब आपने किया था और आज आप आंसू बहा रहे हैं। 2020 में कहां थे जब आप हनुमान बना के उनको बर्बाद करने के लिए रोड पे उतार दिए थे? तो ये मोदी जी हैं। तो इसलिए साथियों,
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिवसीय दौरे पर बिहार आए हुए थे, जिसको लेकर अब जो विपक्ष है वो उनको घेरने में लगी हुई है। एक तरफ अब विपक्ष ये कह रही है कि नरेंद्र मोदी को जब लगा कि उनके सांसद अब हार जाएंगे, इसलिए वो रोड शो करने आ गए। 34 साल का युवा उन्हें रोड पर उतार दिया। ये 34 साल का युवा कोई और नहीं बल्कि तेजस्वी यादव की बात हो रही थी। तो वहीं अब वीआईपी प्रमुख mukesh sahni ने पीएम मोदी को लेकर तंज कसा है और कहा है कि पीएम मोदी आज जिस रामविलास पासवान को याद करके भावुक हो रहे थे, वही PM Modi कारण बने थे रामविलास पासवान के बेटे और भाई को अलग करने में, मतलब पशुपति पारस और चिराग पासवान के बीच जो दूरियां पैदा हुई थी उसको लेकर भी mukesh sahni ने तंज कसा है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब बिहार आए, पहले उन्होंने पटना में रोड शो किया और उसके बाद पटना में ही रात्रि विश्राम करके दूसरे दिन वो जाते हैं हाजीपुर, जहां मंच पर उनके साथ चिराग पासवान की माता भी मौजूद थी और वहां चिराग पासवान की खूब पीएम ने तारीफ की और उसके बाद रामविलास पासवान को याद करके भावुक भी हुए, वो तस्वीरें भी सामने आई, आपको हमने दिखाया भी वो तस्वीरें। और अब उसके बाद वो जाते हैं सारण और उसके बाद मुजफ्फरपुर में जनसभा को संबोधित करके वो वापस बिहार से चले जाते हैं। और उसके बाद अब mukesh sahni जब छपरा में जनसभा को संबोधित कर रहे थे तो वहां की जनता को वो बताते हुए हैं, कहते हैं कि PM Modi आज जिस तरीके से रामविलास पासवान को याद कर रहे थे वही कारण बने थे उनके घर को तोड़ने के पीछे। जी आपको बता दें कि रामविलास पासवान की मृत्यु के बाद जिस तरीके से चिराग पासवान और उनके चाचा पशुपति पारस अलग हुए, उसके पीछे विपक्ष कारण नरेंद्र मोदी को बताती है और उसी को लेकर आज एक बार फिर से mukesh sahni ने नरेंद्र मोदी को घेरा ही और तीखा तंज कसा है। बाकी चुनावी माहौल है, आज चौथे फेज की वोटिंग देश भर में हो रही है। बिहार में भी 5 सीटों पर वोटिंग प्रक्रिया जारी है और इस बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी जारी है। कोई और नई जानकारी आती है तो उसे आप तक जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.